Hello everyone, welcome to M M academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा Covid-19 की THIRD WAVE। जी हाँ, भारत में आपको पता होगा कि करीब 1 लाख से ज़्यादा केसेस जो है यहाँ पे रिकॉर्ड किए गए हैं। देखो, इस वीडियो को जो है मैं आपको डराने के पर्पज से रिकॉर्ड नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ अवेयरनेस के पर्पज से जो यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि जो Indian Institute of Science Bengaluru है, इसके अलावा जो इंडियन स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने क्या स्टडी करी है, किस चीज़ को प्रेडिक्ट किया है कि आने वाले समय में भारत में कितने केसेस जो है यहाँ पे रिकॉर्ड होंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। इसके पहले आप ये समझ लो कि भारत में जून 7 के बाद करीब 1 लाख केसेस जो है रिपोर्ट किए गए हैं और अभी तक एक लाख छह सौ छत्तीस इन्फेक्शंस जो है रिकॉर्ड किए गए हैं। मतलब करीब 214 दिन के बाद भारत में 1 लाख से ज्यादा केसेस जो है रिपोर्ट किए गए हैं। इस पे आर्टिकल भी है, यह आर्टिकल मिंट का है, COVID-19 India logs more than 1 lakh new daily cases after 7 month. तो फाइनली 7 महीने बाद जो है भारत में 1 लाख से ज्यादा केसेस जो है रिपोर्ट किए जा रहे हैं। वहीं अगर आप अमेरिका में देखोगे तो अमेरिका में करीब 6 लाख के आसपास केसेस जो है आपको डेली देखने को मिलेंगे। और मैं आपको एक चीज बता दूं कि दुनिया में सबसे ज्यादा केसेस जो है अमेरिका में है और उसके बाद इंडिया में है। लेकिन वहीं कई देशों में थर्ड बूस्टर डोज भी लग गई है, उसके बाद जो केसेस हैं वो काफी कम जो है यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। हालांकि डेथ्स भी जो है वो बहुत कम है। और प्राइमरीली जिस तरीके से delta variant स्प्रेड हुआ था, अब omicron variant जो है स्प्रेड हो रहा है पूरी दुनिया भर में। और ऑलमोस्ट अगर आप पूरी दुनिया में देखोगे तो आपको huge cases जो है देखने को मिलेंगे। दुनिया भर में omicron जो है बहुत तेजी से फैल रहा है और जितने भी देश हैं सभी देशों में केसेस को जो है रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Covid-19 THIRD WAVE की जो पीक है, मतलब जो omicron variant है उसकी पीक कब आएगी, क्या स्टडी करी है Indian Institute of Science Bengaluru ने, इसके अलावा जो इंडियन स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने किस चीज़ को स्टडी किया है और वो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि आने वाले समय पे भारत में कितने केसेस जो है यहाँ पे रिकॉर्ड किए जाएंगे। तो काफी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज थ्रू कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है, आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो, डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी जो है विजिट कर सकते हो और आप मुझको फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हो। अगर कोई भी क्वेरी आती है तो आप मुझको वहां पूछ सकते हो। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल भी है एम एम अकेडमी ऑफिशियल्स, तो इसको भी जो है आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि यूट्यूब में कभी नोटिफिकेशन नहीं आता, लेकिन जो टेलीग्राम चैनल है वहां पे आपको लिंक जरूर मिल जाएगी। 8 जनवरी 2022 को मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं और रिसेंटली 7 जनवरी को जो है भारत का जो स्वास्थ्य मंत्रालय है उसने यहाँ पे रिपोर्ट दी है कि 214 दिन बाद भारत में एक लाख से ज्यादा केसेस जो है रिपोर्ट किए गए हैं। लेकिन मैं चाहता हूं कि आप सबसे पहले एक बार दुनिया को देख लो। तो सबसे पहले आप चाइना को समझ लो, जहां से कोविड-19 शुरू हुआ था। आज भी ये देश 115 नंबर पे आ गया है। पहले जब मैंने कोविड-19 के बारे में एक वीडियो रिकॉर्ड किया था तो उस समय ये देश 114 नंबर पे था, लेकिन अब जो है 115 नंबर पे आ गया है। तो चाइना में केसेस जो है काफी कम आपको देखने को मिलेंगे, ऐसा ये कहते हैं, लेकिन इनके यहाँ केसेस बहुत हैं और इनके यहाँ फाइनली 1 लाख केसेस जो है यहाँ पे क्रॉस हो गए हैं और 159 केसेस जो है अभी न्यूली फ्रेश रिकॉर्ड किए गए हैं। इसके अलावा सिर्फ 4636 जो है ये डेथ हुई है चाइना में। तो चाइना जो है इस चीज को यहाँ पे क्लेम करता है, लेकिन आपको भी पता है पॉपुलेशन के हिसाब से जब इंडिया में इतने सारे केसेस आ रहे हैं तो चाइना में भी जो है बहुत ही ह्यूज केसेस हमको देखने को मिलेंगे ही। लेकिन अब अगर हम बात करें दुनिया में उन देशों की जो सबसे टॉप पे हैं, तो अमेरिका में आपको सबसे ज्यादा केसेस देखने को मिलेंगे। फिर आता है भारत। भारत में करीब साढ़े तीन करोड़ के आसपास केस आपको देखने को मिलेंगे। वहीं अगर मैं अमेरिका की बात करूं तो छह करोड़ से ज्यादा केसेस जो है यहाँ पे क्रॉस हो गए हैं। और अगर आप omicron वेव को, जो THIRD WAVE प्रेजेंटली हमको देखने को मिल रही है, उसको आप पिछली वेव से कंपेयर करोगे तो आपको बहुत ही ह्यूज केसेस देखने को मिलेंगे। सिंपली आप ये कह सकते हो कि केसेस जो है पूरी दुनिया भर में डबल हो रहे हैं। देखो, जब फर्स्ट वेव आई तो 2020 के नवंबर में हमको देखने को मिली, कुछ इस तरीके के केसेस थे, मतलब नवंबर से शुरू हो गए थे, लेकिन जनवरी और फरवरी में जो है केसेस यहाँ पे कम हो गए थे। तो जनवरी में जो है हमको पीक देखने को मिला था फर्स्ट वेव का। उसके बाद सेकेंड वेव आई। सेकेंड वेव में हमको मई में जो है यहाँ पे आ, काफी केसेस जो है यहाँ पे देखने को मिले। उसके बाद एक माइल्ड वेव भी रिकॉर्ड की गई, लेकिन माइल्ड वेव में उतने केसेस नहीं देखने को मिले। लेकिन अगर आप अब देखोगे तो तीन मिलियन के आसपास जो है केस जा रहे हैं, मतलब 2.5 मिलियन के आसपास आप समझ सकते हो। तो बहुत ही ह्यूज केसेस जो है इंडिया में रिकॉर्ड किए जा रहे हैं, मतलब 25 लाख के लगभग केसेस जो है यहाँ पे पूरी दुनिया भर में एक दिन में रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। अगर आप इस ग्राफ के हिसाब से देखोगे तो, और दुनिया में जितनी भी वेबसाइट है उनमें से सबसे मनहूस जो वेबसाइट है वो है वर्ल्डोमीटर, जिसपे जो है अभी हम इस ग्राफ को देख रहे हैं। वहीं अगर आप इस ग्राफ को देखोगे तो आपको केसेस जो है यहाँ पे बिल्कुल साफ समझ में जाएंगे कि किस तरीके से केसेस जो है रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। तो दुनिया भर में अमेरिका में सबसे ज्यादा केसेस हैं, उसके बाद आपको ब्राजील पे भी देखने को मिलेंगे। लेकिन वहीं अगर आप इंडिया में देखोगे तो आपको जो है काफी ह्यूज केसेस जो है आपको इंडिया में भी देखने को मिलेंगे। और इसी को देखते हुए 7 जनवरी 2022 को भारत में करीब एक लाख सत्रह हजार एक सौ केसेस जो है यहाँ पे रिकॉर्ड किया गया है और ये कोरोना वायरस के फ्रेश इन्फेक्शन है। 214 दिन बाद भारत में 1 लाख से ज्यादा केसेस जो है हमको देखने को मिल रहे हैं। वहीं अगर आप डेथ देखोगे तो डेथ जो है काफी कम आपको देखने को मिलेगी, सिर्फ 302 जो है यहाँ पे डेथ हुई है। लेकिन अगर आप इसको प्रीवियस वेव से कंपेयर करोगे delta variant से आप omicron variant को कंपेयर करोगे तो आपको काफी कम डेथ जो है यहाँ पे देखने को मिलेगी। लेकिन अगर हम टोटल डेथ्स की बात करें तो भारत में करीब four lakh eighty three thousand one hundred eighty seven death जो है हुई है अभी तक। वहीं अगर आप डेली पॉजिटिविटी रेट देखोगे तो वो करीब seven point seven four percent जो है हो गया है। वहीं अगर हम वीकली पॉजिटिविटी रेट देखते हैं तो वो करीब 4.54% हो चुका है मिनिस्ट्री के हिसाब से। वहीं अगर हम डेथ्स की बात करें तो जो भारत के अलग-अलग राज्य हैं उनमें सबसे ज्यादा डेथ्स आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगी, फिर है केरला और फिर है कर्नाटका। लेकिन अब आप यहाँ पे बोलोगे कि जिन देशों में बूस्टर डोज लगी हुई है उन देशों का क्या हाल है। देखो, जिस देश में थर्ड बूस्टर डोज को लगा दिया गया है वहां पे केसेस जो है काफी कम देखने को मिल रहे हैं और डेथ्स भी जो है कम देखने को मिल रही है। Mainly Israel, United Kingdom, Chile, इसके अलावा और भी देश है जहां पे थर्ड बूस्टर डोज जो है यहाँ पे लगा दी गई है। आपको पता है यूनाइटेड किंगडम ने पहले ही जो है यहाँ पे अनाउंस कर दिया था जैसे ही केसेस बढ़ना शुरू हुए थे, और इन्होंने अपनी फ्लाइट्स को भी जो है यहाँ पे बैन कर दिया था अफ्रीका से। तो अफ्रीका से जो भी फ्लाइट जा रही थी यूनाइटेड किंगडम, उन सब फ्लाइट्स को जो है यहाँ पे बैन कर दिया गया था। और रिसेंटली जो omicron की THIRD WAVE है उसको लेके जो IISc बेंगलुरु है उसने यहाँ पे स्टडी करी है। इसके अलावा जो इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट है बेंगलुरु का, इनने मिलके जो है यहाँ पे स्टडी करी है। इन्होंने यहाँ पे ये बताया है कि जिस रेट से omicron स्प्रेड हो रहा है पूरी दुनिया भर में, उसी के हिसाब से इन्होंने यहाँ पे एक डाटा पब्लिश किया है। यहाँ पे इन्होंने ये कहा है कि omicron का जिस तरीके का ट्रांसमिलिटी रेट है उस हिसाब से IISc बेंगलुरु, इसके अलावा इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट ने मिलकर जो है यहाँ पे स्टडी करी है और यहाँ पे ये बताया कि THIRD WAVE जो है कोरोना वायरस की वो जनवरी के लास्ट वीक में जो है हमको पीक केसेस देखने को मिलेंगे और इसका इम्पैक्ट फरवरी में भी होगा। इसके बाद धीरे धीरे जो है जो कर्व है वो वापस फ्लैट होना जो है शुरू हो जाएगा। मतलब मार्च तक आते आते जो केसेस हैं भारत में वो बहुत कम हो जाएंगे। लेकिन जनवरी से लेके मार्च के बीच में अगर आप देखोगे तो हमको बहुत सारे बेड्स की जरूरत पड़ेगी और जिस तरीके से अमेरिका में केसेस रिकॉर्ड किए जा रहे हैं और दुनिया के जो दूसरे देश हैं वहां पे केसेस रिकॉर्ड किए जा रहे हैं, भारत के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पे एक बहुत ही बड़ा प्रेशर जो है आएगा। एकदम से जब पेशेंट आएंगे तो इंडिया के पास इतनी व्यवस्था नहीं है कि हम इतने सारे पेशेंट को जो है यहाँ पे एडमिट कर पाए। और मेनली यहाँ पे तीन कंडीशंस को बताया है कि Covid-19 कितना सीवियर जो है यहाँ पे हो सकता है, मतलब जो THIRD WAVE है वो कितनी सीवियर हो सकती है। अगर टॉप कंडीशन रही तो करीब 10 लाख केसेस जो है यहाँ पे पर डे रिकॉर्ड किए जाएंगे। इसके अलावा करीब 6 लाख केसेस भी जो है रिकॉर्ड किए जा सकते हैं। इसके अलावा करीब 2.5 लाख के आसपास जो है यहाँ पे केसेस देखने को मिलेंगे, मतलब 2.5 लाख से 3 लाख भी केसेस जो है देखने को मिल सकते हैं जनवरी से मार्च के बीच में। इन्होंने इसके बीच की जो है यहाँ पे स्टडी करी है और मार्च में अगर आप देखोगे तो वापस जो है कर्व फ्लैट होना शुरू हो जाएगा, मतलब जो Covid-19 के केसेस है वो कम होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन इन सब में दिसंबर एंड में अगर हम देखें तो इंडिया में सडन राइज जो है हमको देखने को मिला है। मतलब रिसेंटली 2020 दिसंबर में केसेस जो है भारत में बढ़ना शुरू हो गए थे। और जैसी स्टडी IISc बेंगलुरु ने करी है, वैसे ही स्टडी जो Indian Institute of Technology Kanpur ने है, वो भी यहाँ पे कंडक्ट करी गई है। तो इनकी स्टडी में भी यही कहा गया कि फरवरी में हमको Covid-19 पेंडेमिक का जो पीक है वो देखने को मिल सकता है। तो I hope कि आपको जो है Covid-19 की जो THIRD WAVE है, omicron variant के बारे में आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। और इस वीडियो से मैं यही उम्मीद करता हूं कि आप घर पे ही रहेंगे, अगर बाहर भी जाएंगे तो पूरे प्रिकॉशंस को जो है फॉलो करेंगे। और इसी के साथ ये तंत्र वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।